नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? फाइनली जियो का एक और बिग चेंज देखने के लिए मिलता है हमें Jio Glass के अंदर। और ये सबसे इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि ये ऑफिशियल लॉन्च से पहले ही एक बहुत बड़ा बिग चेंज किया गया है। जैसे कि बात करी जाए तो इंडियन मोबाइल कांग्रेस 2022 में जो आपको फर्स्ट लुक देखने के लिए मिला था ग्लास का, वो ये देखने के लिए मिला था। यहाँ पे क्लियर मतलब लगता है कि हाँ कुछ नई चीज़ जियो इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन यहाँ पे आप तब इसकी फंक्शनैलिटी, इसका आउटडोर बिहेवियर देखेंगे ग्लास का, तो इसमें आपको स्पेशली किस तरीके से एक एआर टेक्नोलॉजी पे वर्क करने की कोशिश कर रहा है, जिसमें कि आपको थ्री कैमरा देखने के लिए मिलते हैं। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि जियो ने क्लियर तौर पे तीन कैमरे शो कर रखे थे, लेफ्ट राइट और एक सेंटर में आपको देखने के लिए मिल जाता था। और साथ में बात करी जाए तो हाफ जो था ग्लास वो आपको ट्रांसपेरेंट देखने के लिए मिल जाता था, हाफ ग्लास जो ऊपर का था वो ब्लैकनेस देखने के लिए मिलता था। जो ब्लैक वाला पार्ट था वही स्पेशली एगमेंटेड रियलिटी एआर पे काम करता था, जिसमें कि आप सामने देख रहे हैं और उसके सामने ही जैसे कि आपने रिप्रेजेंट तौर पे इस तरीके की डिटेल देखी होगी, जो कि बात करी जाए तो एप्पल विजन प्रो की देखने के लिए मिलती है, उसी तरीके से मेनली वर्क करने के लिए इसे रखा गया था। लेकिन फिर इसमें कुछ और नई चीज़ें चेंज की गई, जिसमें कि तब आप रियल वर्ल्ड में मतलब रियल लाइफ में इसे यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसमें आपको किस तरीके का इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलना चाहिए। तो फिलहाल जियो ने एक साल तक खुद ट्राई करने के बाद अब री इंट्रोड्यूस कर दिया, पूरी तरीके से डिज़ाइन को चेंज कर दिया, जो आपको ये देखने के लिए मिलता है। लेकिन आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट से सामान खरीदते हैं तो वहाँ पे ये कंपनियाँ अपना प्लेटफॉर्म चार्ज लेती हैं हर प्रोडक्ट पे, जिस पे कि वो थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है आपके लिए। लेकिन आप डायरेक्टली सेलर से खरीदते हैं तो आपको फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक ऑफ मिल जाता है। जैसे कि आप इस इमेज में देखेंगे फ्लिपकार्ट से बोया का माइक अब भी जाके चेक करेंगे तो इतने प्राइस का है, कोई चेंज नहीं है। लेकिन आप जो Indiamart के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं सेलर, उस पर आप प्राइस डिफरेंस देख सकते हैं। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है तो एटलीस्ट वहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपको बेस्ट डील लगती है तो आप उसे क्रैक करके खरीद सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, एटलीस्ट चेक तो हो जाएगा कि कितना प्राइस डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हिडन कर ली गई और जो मेनली आपको बाहर से स्पेसिफिकेशन दिखाई दे रही थी वो सब कुछ क्लियर की गई। जैसे कि बात करी जाए तो इसमें आपको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलती है और पूरी तरीके से ब्लैक देखने के लिए मिलता है, तो मतलब लगता है कि हाँ एक रियलिस्टिक डिवाइस है जिसे कि आप रियल लाइफ में भी यूज़ कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कैमरे थे उनको ऊपर उन्हें कवर किया गया। कवर करना इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि जो ब्लैक पैनल था और वो कैमरे जो थे मतलब 2022 वाले मॉडल में चले तो इन पे डस्ट का सबसे ज़्यादा खतरा था। आप कितना भी केयर कर ले लेकिन डस्ट से नहीं बचा सकते कैमरे को, फिर धुंधलाहट आने लगती है, तो वो एगमेंटेड रियलिटी बिल्कुल ब्लैक रियलिटी में चेंज हो जाती है। तो उस चीज़ को कन्वर्ट करके फाइनली आपको अब पूरी तरीके से प्रोटेक्ट और ऊपर बाकायदा ब्रांडिंग Jio Glass की दिखाई देती है। मल्टीपल सेंसर भी लगाए गए हैं इसमें और साइड पैनल कंट्रोल देखने के लिए मिलता है।
और मतलब बात की जाए तो कान के ऊपर आपको स्पीकर दिखाई देते हैं, जिससे कि आपको मतलब और ज़्यादा रियलिस्टिक चीज़ें दिखाई दें। जो कैमरे की प्रॉब्लम थी डस्ट की, उसे रिमूव किया गया। साथ में यहाँ पे बात करी जाए तो जो ब्लैक वाला हाफ ट्रांसपेरेंट एंड ब्लैक वाला पोर्शन था उसे भी ख़त्म करके पूरा ब्लैक किया गया। तो फाइनल रिजल्ट ये देखने के लिए मिलता है। फिर आती है कि कब ये हमें रियल लाइफ में यूज़ करने के लिए मिलेंगे और कब तक ये लॉन्च होने की उम्मीद है, क्योंकि दोनों ही ग्लास में बहुत बड़ा अंतर था। तो फिलहाल जो अब आपको नया देखने के लिए मिलता है, शायद इसे भी जियो अभी छः महीने चेक करो और इसमें किस तरीके की कमी है देखें, क्योंकि जो अभी जो पिक्चर्स आ रही है उसमें आप ट्रांसपेरेंट नहीं देख सकते। मतलब यह है कि एगमेंटेड रियलिटी नहीं है, एक तरीके का वीआर कह सकते हैं, जिससे कि आपको कुछ इस तरीके की चीज़ें देखने के लिए मिलती है। मतलब यह है कि आप चश्मा लगा के एज अ वीआर जैसा मजा ले सकते हैं, जिसमें कि आपको कभी भी किसी भी कंडीशन में पूरा पैक करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर इनबिल्ट डिस्प्ले जिसमें कि आपको पूरी तरीके से क्लियर दिखाई देता है सामने का, और जो कैमरों की सहायता है, मतलब अभी इसे शायद फुल लॉन्च या फुल डिटेल में शो ऑफ नहीं किया गया है, तो कैमरे वाला पोर्शन इसमें हिडन रखा गया है, तो मतलब इमेज जो है कुछ आपको ये देखने के लिए मिलती है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या जियो भी इस बार जो ये डिवाइस है, मतलब Jio Glass है, वो आपको एक्स्ट्रा खर्चे पे देखने के लिए मिलने वाला है। मतलब ये है कि इसका जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा, मतलब पचास साठ हज़ार रुपये का लॉन्च होगा और ये डायरेक्टली मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है। तो शायद ये बैटरी, क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट बैटरी है या नहीं है, क्योंकि बात करी जाए तो जो एप्पल ने विजन प्रो दिया था उसमें इंडिविजुअल बैटरी थी, लेकिन यहाँ पे डायरेक्टली ये सी टाइप कनेक्टिविटी से कनेक्ट हो जाता है, जिससे कि आप डायरेक्टली मोबाइल को एज ए रिमोट के तौर पे यूज़ कर सकते हैं और जो भी एप्लीकेशन आप एक्सेस कर रहे हैं उस पर डायरेक्टली इंजॉय ले सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और लॉन्चिंग का अभी सून लॉन्च करने वाला है, लेकिन कोई मंथ, कोई डेट या 2024 या 2023 में अभी कोई भी क्लियर नहीं किया है। लेकिन अभी जियो इस पर लगता है कि छः महीने और इन्वेस्ट करेगा, देखेगा कि एक्चुअली क्या प्रॉब्लम आने वाली है, क्या प्रॉब्लम थी। जैसे कैमरे की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी तो उसे वर्जन वन और सेकंड वर्जन टू करके लॉन्च कर सकते थे, जिससे कि रेवेन्यू कलेक्ट हो जाए, लेकिन जियो ने ऐसा नहीं किया। वो फाइनली जो प्रोडक्ट देना चाह रहा है वो इस तरीके का देगा कि उसमें वर्जन वन और वर्जन टू लाने में कम से कम एक डेढ़ साल का टाइम तो लगे, लेकिन टेक्नोलॉजी को डेवलप कर रहा है जिससे कि आपका आने वाला टाइम ए आर पे डिपेंड होता है, तो उसके लिए जियो बिल्कुल तैयार है। और देखते हैं क्या इसके अंदर ई सिम कनेक्टिविटी मिलती है, क्योंकि फाइव जी का टाइम है तो उसके लिए पार्टिकुलर मोबाइल हर जगह कैरी करना, या ये अपने आप में एज अ लैपटॉप, डेस्कटॉप और मतलब बात की जाए तो जियो क्लाउड फैसिलिटी के साथ आएगा, जिसमें कि आप डायरेक्टली कहीं पे भी एनी टाइम एनी वेयर यूज़ कर पाएंगे मल्टीपल एक्सेस। देखते हैं, बहुत सारी एक्सपेक्टेशन है, लेकिन जितनी रिलीज आई है उतनी मैंने आपको बता दी है। लेकिन ये अभी क्योंकि इंडियन मोबाइल कांग्रेस 2023 में ही है, लेकिन तब तक ऑफिशियल लॉन्च नहीं होता तब तक आपको पूरी फुल डिटेल और प्राइस और कब लॉन्च होगा वो तब तक क्लियर नहीं होगा। देखते हैं जल्दी जैसी कोई और न्यूज़ आती है तो आपके लिए लेकर आते हैं। बस तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए धन्यवाद।